आजकल हर दस में से आठ लोगों को कमर दर्द की प्रॉब्लम का सामना करना ही पड़ता है। कमर दर्द होने पर हमें झुकने तक में परेशानी होती है। कमर दर्द के कारणों में गलत तरीके से उठना बैठना या सोना भी हो सकता है। साथ ही भारी सामान उठाने से भी पीठ दर्द हो सकता है। ऑफ़िस में लगातार कुर्सी पर बैठे रहने से भी कमर दर्द की शिकायत हो सकती है। इसके अलावा महिलाओं में मासिक के चलते भी कमर दर्द होता है। और जिन महिलाओं की सिजेरियन डिलीवरी होती है, उनके कमर में इंजेक्शन लगने के कारण भी दर्द होता है। आज मैं आपको कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे बताऊँगी, जो कि आपके घर में ही आसानी से मिल जाएँगे और आप कमर दर्द से छुटकारा पा सकेंगे। तो सबसे पहले तुलसी। तुलसी तो सौ रोगों की एक दवा है। यह न केवल सर्दी जुकाम, बल्कि कमर दर्द के लिए भी रामबाण औषधि है। एक कप पानी में आठ से दस तुलसी की पत्तियाँ डालकर पानी में तब तक उबालें जब तक ये उबलकर आधा न रह जाए। और इसके ठंडा होने के बाद इसमें एक चुटकी नमक डालकर रोज़ाना पिएँ। इससे कमर दर्द में लंबे समय के लिए आराम मिलेगा। खसखस। खसखस के बीज और मिश्री के पाउडर को रोज सुबह शाम दो दो चम्मच एक गिलास दूध में डालकर पिएँ। यह जल्द ही आपको कमर दर्द में आराम दिलाएगा, क्योंकि खसखस के बीज कमर के इलाज में रामबाण औषधि की तरह असर करते हैं। गेहूँ। रात को एक मुट्ठी गेहूँ को पानी में डालकर रख दें। सुबह इस गेहूँ को पानी से अलग कर लें और फिर एक गिलास दूध में डालकर गर्म करें। अब इस ड्रिंक को दिन में दो बार पिएँ। दरअसल गेहूँ में ऐसे कंपाउंड्स पाए जाते हैं जिनका शरीर पर दर्द निवारक प्रभाव होता है, जिससे कमर दर्द में आराम मिलता है। इसके अलावा बर्फ़ की सिकाई से भी आराम मिलता है। बर्फ़ की ठंडी तासीर दर्द और सूजन को कम करने के कारगर उपायों में से एक है। तो जब भी आपको कमर में दर्द हो तो बर्फ़ से सिकाई करें। इससे थोड़ी देर के लिए वह हिस्सा सुन्न भी हो जाएगा और आपको आराम भी महसूस होगा। बर्फ़ को कूटकर एक कपड़े में बाँध लें और इसे दर्द वाली जगह पर 10 से 15 मिनट के लिए रख दें। ऐसा हर दो घंटे में दोहराएँ, आपको जल्दी आराम मिलेगा। गेहूँ की रोटी भी कमर दर्द से छुटकारा दिला सकती है। इसके लिए गेहूँ की रोटी को केवल एक तरफ़ से सेकें और दूसरी तरफ़ से इसे कच्चा ही छोड़ दें। अब रात को सोते समय रोटी के कच्चे वाले हिस्से पर तिल का तेल लगाएँ और इस रोटी को कमर पर दर्द वाले हिस्से पर बाँध लें और सो जाएँ। सुबह उठकर आप देखें कि कमर का दर्द गायब हो चुका है। इस क्रिया को आप रोज़ाना भी दोहरा सकते हैं।
इन नुस्खों को अपनाने के साथ ही इस बात का भी ध्यान रखें कि नरम गद्देदार आसन छोड़कर सख्त कुर्सी या तख्त पर सीधे बैठने की आदत डालें। सोने के लिए भी तख्त को यूज़ करें, तभी ज़्यादा बेहतर असर महसूस होगा। और अगर इन घरेलू नुस्खों को अपनाकर भी अगर आपकी कमर का दर्द न जाए तो डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें। आज के लिए बस इतना ही। तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो कमेंट करके ज़रूर पूछिए और हेल्थ एंड वेलनेस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।